सिर्फ पाँच मिनट में हम गेहूं के आटे से बनाएंगे एकदम हेल्दी नाश्ता, जो है सब्जियों से भरपूर। सुबह के घाई गड़बड़ में भी एकदम फटाफट बन के रेडी हो जाएगा। और साथ ही आप चाहे तो इसे लंच बॉक्स में ले जाइए या बच्चों के टिफ़िन में दीजिए। ये बना है सिर्फ एक चम्मच ऑयल में, इसीलिए अगर आप weight loss का ट्राई कर रहे हैं तो इसे ज़रूर बनाकर एंजॉय कीजिएगा। चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने एक बड़ा सा बोल ले लिया है और उसके अंदर सबसे पहले हम ढेर सारी सब्जियाँ लेंगे। तो सब्जियों में सबसे पहले मैंने पत्ता गोभी ले लिया है। इसे अच्छे से धोकर एकदम पतला पतला कट करके ले लीजिए। इसमें मैंने डाल दिया है स्लाइस किए हुए कैप्सिकम, ऑनियन और गाजर ऐड किया है जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। इसके अलावा आप चाहे तो कलरफुल बेल पेपर्स का यूज़ भी कर सकते हैं। इसमें ऊपर से डाल देंगे ढेर सारा कटा हुआ हरा धनिया। इस नाश्ते को एकदम स्पाइसी बनाने के लिए हम कटा हुआ हरी मिर्च डाल देंगे। अब गया एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, दो चुटकी मैंने हींग डाल दी है यहाँ पे, आधा चम्मच के जितना हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ही इसमें जाएगा धनिया पाउडर, नमक ऐड कर लीजिए स्वाद अनुसार। अब इसमें मैंने ऐड किया है दो बड़े चम्मच के जितना बेसन और दो बड़ा चम्मच गेहूं का आटा। गेहूं के आटे की जगह आप चाहे तो चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, राजगिरे का आटा यूज़ कीजिए, जो भी आपके पास है। अब अपने हाथों की मदद से इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए और इस पर एकदम थोड़ा सा पानी डालिएगा, दो से तीन चम्मच, उससे ज़्यादा नहीं। ये जो मिश्रण है ना वो बिल्कुल वाटरी नहीं चाहिए हमें। अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए और हमारा बैटर रेडी है। यहाँ पे मैंने कास्ट आयरन का तवा गरम कर दिया है और जैसे ही वो गर्म हो जाए इसमें पानी छिड़क कर थोड़ा सा टेम्परेचर लो कर दीजिए और हमारा बैटर स्प्रेड कर लेंगे। ऊपर से ऑयल की कुछ बूंदें छिड़क देंगे और जैसे ही नीचे का हिस्सा पक जाए इसे पलट दीजिए और दूसरे तरफ भी पका दीजिए। फ्लेम यहाँ पे मैंने मीडियम रखा है। मीडियम फ्लेम पर ही प्रेस करते करते अच्छे से पका लीजिए ताकि एकदम अंदर तक पक जाए। इस ब्रेकफास्ट में प्रोटीन्स की मात्रा, विटामिन्स, मिनरल्स, फाइबर्स भरपूर है जो आपकी बॉडी को चाहिए मॉर्निंग के टाइम पे। और वीडियो देख के आप खुद ही समझ गए होंगे कि कितना कम टाइम चाहिए इसे बनाने के लिए। इसी तरीके से बाकी के चीले भी बनाकर रेडी कर लीजिए। आप चाहे तो कोई भी चटनी या केचप के साथ सर्व कीजिए या फिर ब्रेड फ्राई करके उसके बीच में रख के खाइए और एल्स चपाती के बीच में इसे रोल करके एंजॉय कीजिए। तो इस टेस्टी और हेल्दी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना भूलिएगा नहीं। Thanks for watching, bye.